बहराईच जिले में पिछले 40 दिनों से एक खतरनाक आदमखोर भेडिया कहर बरपा रहा है जिसने अब तक 8 मासूम बच्चों और एक महिला को अपना शिकार बनाया है इस भेडिये की दरिंगी ने पूरे इलाके को भै और दहशत से भर दिया है मासूम बच्चों के अंगों को चीरते और उनके जीवन को निगलते हुए इस भेडिये की क्रूरता ने पूरे गाव को सदमे में डाल दिया है गाव के हर कोने में डर और सन्नाटा पसरा हुआ है व कि इसी तरह यह कम भर है मार भटावली घटना इत्ती पर इलहें पहुड़ रहा है और चिलान तो इनके मर्द आए अर्दवार प्रसाथ पर उंचे छट पर रहा है पहुड़ें तब वह हुआ से चिलान की लईगा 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 तब हम हुआ से आवाज पायान तब उठे तब देखें तब देखें तब देखें तनी पूंच देखाने तब उत्ति दो आगे जब सफाइला मिला तब द्याखा लिहें जाए तब दोर नहीं से यत्ति पड़ उपर सफा मिला ते लिए भागे जो लें तब फिर आण होई गाए तब फिर जब आगे दोर गयां तो आड़े तो आड़े तो आड़े फिर आगे जब सामने जब पहुंचे पिर हमका जखान फिर लिये जाए पोके बाद में खेट के तरह मुड़ा ते लाग है परिया रहे बसूर बसूर से फिराण होई गा जब ख्यात में चापर पहुंचे यह तार से तड़क के हम उपारनी का फिर हम उपारनी का फिर बैटके निकलिया इतना बड़ा है आगे पाचे के पतला है और आगे के डबल है लंबा मूँ है तब गिर गया जब गिर गया तका उठेन तो लौट के हम ना जानटवा किधर वू गवा बाद में हमका यू सुभा लाग कि कुछ ने जब इती गन्न म्याड़े पर रहा तो गन्न से लिगा तो सबसे चिल्ला हैं का गन्ना घेल लिए गन्न है आगे ना गवा तो जब उमा गन् सब्सक्राइब मिलें अब वू अलोट के हैं हम नाई मिलाओं हाँ दुबारा आवत है वह के रात में हैं उके भोर पहार खाना घटना भय है 22 के 22 के राट के भोर फिर आवा आवा तो इतनी पर आए के हैं इतनी पर इस से पर यह पहुंचा तो राद भर कोई पहुड़ से नाई है बच्चन कहां सब का कम्रम बंध कहीं दिन जात है के बाद में छथ पर देंड़र लेकर चलेकर रहाँ अपर समासी राट डूबती दिन जात है आवत त्यसलूहाले जाथ है अदा जात है नंदिनी वर्मा तुम्हारन पुर्वाव मेरी चाचे वहां पर लेटी थी वहां पता नहीं कि धर से आया उस पर हम लगिया फिर वह चार पाई पर से उठा गयर के फिर आंगन में लेकर कि आया वह पटिका फिर मुझे आवाज सुनाई दी फिर हम मैंने दोड करके घर में से निकला वाहे फिर जैसे कि अड़ती अटा फिर मैंने देखा कि भीडिया वो दोनों पेर धरे च्छते पर और वो नटी को काट रहा फिर हमने खुब चिल लाया पापा मैंने च्छत पर थे भाईया वह भी वो पढ़ रहे थे ते फिर सो गए फिर उन्होंने उन्होंने चि क्या नाम है रीता रेवी संभावना है कि अगर कोई और जानवर का वहां पर पानी में मिक्स करके डाल देंगे तो वहां से निकलने के संभावना है तो इसी मामले में जो आखास बात करना है जैसे होगा जैसे आदेश आएगा इसके मामले में हम अगर जाएंगे तो हमारे लिए खत्रा है यह समझकर वहां से निकल जाता है इसके लिए यह वस्ताव है कि यह कर सकते हैं वन विभाग ने अब इन आदम खोर भेडियों को रोकने के लिए एक नया तरीका खोजा है हाथी के गोबर और यूरिन का इस्तमाल DFO बहराईच का मानना है कि हाथी के गोबर और यूरिन की तीवर दुरगंध छोटे जानवरों को उस इलाके में प्रवेश करने से रोक सकती है इस गोबर और यूरिन को पानी में मिलाकर गाव के किनारों पर छिड़काव किया जाएगा ताकि इन आदमखोर भेडियों को गाव के अंदर आने से रोका जा सके लेकिन सवाल उठता है क्या यह तरीका कारगर साबित होगा या फिर गाव के लोग इसी भयावता में जीते रहेंगे अपने बच्चों की मासूम जिंदगी को खोने के डर में डूबे रह भय और निराशा के इस माहौल में ग्रामीनों को सुरक्षा की सक्त जरूरत है वन विभाग और प्रशासन को इस समस्या का जल से जल समाधान निकालना होगा ताकि बहराईच के लोग फिर से चैन की सांस ले सके और मासूम बच्चों की हसी इस गाव की गलियों में गून सक लोकल एटीम के लिए बहराईच से बिन्नू बालमीकी की रिपोर्ट